लास्ट टर्म क्या दे रखी है? बी। और इस जीपी में देखो लास्ट टर्म क्या है? ए आर की एन माइनस वन। तो बी किसके इक्वल हो जाएगा? ए आर की एन माइनस वन। ठीक है, इसको इक्वेशन वन लेट किया। अब पी क्या दे रखा था? Product of N terms. In terms, ये एन टर्म्स है, इन सभी का प्रोडक्ट्स कर दिया। अब ए ए को हमने एक साथ एक साथ लिख लिया, ए के प्रोडक्ट को और आर के प्रोडक्ट को एक साथ लिख लिया। ए का प्रोडक्ट है कितने आ, कितनी टर्म्स तक है? एन टर्म्स तक। ठीक है, तो ए रेज टू पावर क्या हो जाएगा? एन। ए की power one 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 base से मैं तो power add one one up to कितनी टर्म्स तक? एन टर्म्स तक, उन सभी का सम एन, तो ए की पावर एन। यहाँ पे क्या है? R R square up to R की पावर एन माइनस वन, तो बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएँगी, तो क्या होगा? आर की one plus two plus three up to so on N minus one तक। अब ये तो हमारे पास आ गया। अब अगर इसकी वैल्यू और हमें मिल जाए तो हम प्रोडक्ट हमारा आ जाएगा पी। अब देखो आर की one plus two plus up to N minus one तक है। ये जो वन से और एन माइनस वन तक जो नंबर्स हैं वो क्या है? एक जीपी फॉर्म कर रहे हैं। क्या फॉर्म कर रहे हैं वो? जीपी। जीपी में क्या होता था? कॉमन डिफरेंस इक्वल, इन सभी का क्या है? कॉमन डिफरेंस इक्वल। तो ये किसमें है? जीपी में। जीपी में है तो हम इसका सम निकाल सकते हैं और सम निकाल के इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास पी की वैल्यू आ जाएगी। अब देखो ये सम हो गया one plus two up to N minus one. A P का जो सम होता था उसका फॉर्मूला क्या होता था? S N, N by two, two A plus N minus one into D. अब यहाँ पे ए कितना है? वन है, डी कितना है? वो भी वन है, और एन कितना है? नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है? एन माइनस वन। एन की वैल्यू मतलब कितनी है? एन माइनस वन। तो जब sum S N find out करेंगे तो N minus one divided by two, two A plus N minus one होता है यहाँ पे, तो एन की जगह कितना है? एन माइनस वन, तो N minus one minus one into में डी, डी की वैल्यू भी कितनी थी? One. N minus one divided by two as it is, इसको सोल्व किया तो N minus two, two plus N minus two, two से टू कैंसिल, क्या आ गया हमारे पास? N into N minus one divided by two. ठीक है, अब पी की वैल्यू क्या आ गई? ए की वैल्यू एन तो थी और आर की वैल्यू इन सभी का सम, तो R raise to power N, N minus one divided by two. अब अगर पी स्क्वायर करते हैं तो ए की पावर क्या हो जाएगी? ए की टू एन, और आर की भी पावर जब टू से मल्टीप्लाई होगी तो टू से टू कैंसिल, तो आर की कितनी पावर बच जाएगी? N into N minus one. अब यहाँ पे ए की टू एन है और यहाँ पे आर की N into N minus one है। अगर हम ए स्क्वेयर और आर की एन माइनस वन इस पूरे की पावर एन लिख सकते हैं इसको, क्योंकि अगर कंप्लीट की पावर की पावर एन होती है तो फॉर एग्जाम्पल कोई भी नंबर है उसकी पावर m और उसकी पावर n है तो उस क्या होती है वो एम एन। तो हमारे पास a raise to power m n की फॉर्म में ये इक्वेशन थी, इसको हमने इस फॉर्म में लिख दिया ए की पावर m और फिर कंप्लीट की पावर n की फॉर्म में। ठीक है, समझ आ गया ना। ये a square as it is, यहाँ पे आर की एन माइनस वन और जो ये एन था दोनों में इसको कंप्लीट की पावर लिख दिया इस प्रॉपर्टी से। अब देखो ए स्क्वायर को क्या लिखा है, एक बार तो ए और एक बार इसको आर के साथ ले लिया, ए आर की एन माइनस वन, कंप्लीट की पावर क्या है एन। अब ए आर की एन माइनस वन क्या था हमारे पास, बी के इक्वल, जो फर्स्ट इक्वेशन लेट की थी हमने, तो ए आर की एन माइनस वन की जगह हमने क्या लिख दिया बी, तो हमारे पास क्या आया ए बी की power n, P square is equals to A B की पावर एन। यही क्या करना था हमें, प्रूव करना था। ठीक है, नेक्स्ट देखो twenty fourth question, show that the ratio of the sum of first n terms of a GP to the sum of terms from n plus one to two nth term is one upon r की पावर एन। क्या शो करना है हमें, रेशियो शो करना है किसका, sum of first n terms का, sum of first n terms का अपॉन में एन प्लस वन से और टू एन तक जो टर्म्स है उनका रेशियो क्या आना चाहिए, वन अपॉन are की पावर एन, ये प्रूव करना है। ठीक है, लेट ए और आर फर्स्ट टर्म और कॉमन रेशियो है जीपी के। सम ऑफ एन टर्म्स क्या होता है जीपी का, ए वन माइनस are की n over one minus r, इसको इक्वेशन वन लेट किया। ठीक है, अब किसका रेशियो, इसके साथ किसका रेशियो निकालना है हमें, एन प्लस वन से और टू एन एथ टर्म के सम का। तो एन प्लस वन एथ टर्म से और टू एन एथ जो टर्म है, इन यहाँ से और यहाँ तक लेके जो भी टर्म्स हैं वो कितनी टर्म्स हैं, एन टर्म्स हैं। यहाँ पे भी कितनी टर्म्स हैं, यहाँ पे भी एन टर्म्स है। तो इन सभी का सम भी क्या हो जाएगा, एस एन। यहाँ पे क्या होता है, ए होता है ना, तो जब एन प्लस वन टर्म से स्टार्ट है तो यहाँ पे कौन सी टर्म होगी, A N plus one he term होगी। तो ए की जगह क्या आ गया, ए एन प्लस वन और वन माइनस are की power n upon one minus r, इसको इक्वेशन सेकंड लेट किया। ठीक है, ये किसका सम है, एन प्लस वन टर्म से और टू एन एथ टर्म का। अब इन्हीं का हमें रेशियो निकालना था, तो फॉर डिवाइड जब हम फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड करते तो हमें जो रिक्वायर्ड रेशियो जो चाहिए था वो मिल जाएगा। फर्स्ट इक्वेशन क्या थी, ये ए आर की वन माइनस are की power n upon one minus r, इसको इस कंप्लीट इक्वेशन से डिवाइड करते हैं, divided by a n plus one one minus r की n upon one minus r. इसको सोल्व किया, ए वन माइनस are की n upon one minus r, one minus r upon a n plus one, one minus r की एन, वन माइनस are से one minus r cancel, one minus r की एन से वन माइनस are की पावर एन कैंसिल, क्या बचा हमारे पास, a upon a n plus one. ठीक है, अब ए एन प्लस वन ये टर्म है, जीपी की कोई भी टर्म होती है उसको हम क्या लिख सकते, इस अगर हमें इस टर्म को फाइंड आउट करना है तो वो क्या हो जाएगी, ए आर की जो भी एन होता है माइनस वन, ऐसे ही टर्म निकालते हैं ना जीपी की, तो ए एन प्लस वन क्या हो जाएगी, ए आर की N plus one minus one, one से वन कैंसिल क्या आया, ए आर की एन, ये A N A N plus one nth term की वैल्यू आ गई। तो इसकी वैल्यू रखेंगे ए आर की पावर एन, तो ए अपॉन ए आर की पावर एन, ए से ए कैंसिल क्या है हमारे पास वन अपॉन are की एन। यही हमें प्रूव करना था कि रेशियो जो है sum of first N terms का नेक्स्ट एन प्लस वन से लेके और टू एन टर्म का रेशियो क्या आना चाहिए, वन अपॉन are की पावर एन आना चाहिए। ठीक है, तो हमने क्या किया यहाँ पे सम ऑफ एन टर्म्स ये होता है फॉर्मूले से, इसको इक्वेशन लेट, वन लेट किया। अब हमें किसका सम और चाहिए, एन प्लस वन से टू एन टर्म तक का सम और चाहिए। अब एन प्लस वन से और टू एन जो टर्म है उनके बीच वहाँ उनके बीच में कितनी टर्म्स है, मीन्स वो कितनी टर्म्स है टोटल, एन टर्म्स ही है। ठीक है, तो जब उनका सम निकालेंगे तो नॉर्मली सम क्या होता है, A into one minus R की N upon one minus R. यहाँ पे एक ही जगह है, जब एन प्लस वन टर्म से स्टार्ट हो रहा है तो एक जो फर्स्ट टर्म भी होगी इस सीक्वेंस की वो क्या होगी, A N plus one, means A की जगह क्या हो जाएगा, ए एन प्लस वन। ये निकाल लिया, दोनों को डिवाइड किया और सोल्व किया तो हमारे पास जो रेशियो प्रूव करना था वो आ गया। ओके।